अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको नानी अम्मा की कहानी सुनाता हूँ। जब पता है, जब मैं छोटा था तब मेरी नानी और मेरी दादी मुझे कहानियाँ सुनाया करती थी। अब मैं आपको कौन सी कहानी सुनाऊं? हाँ, शेर चूहे की कहानी सुनाता हूँ। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक जंगल में शेर रहा करता था। एक दफ़ा वो, एक दफ़ा वो घने जंगल में एक दरख्त के नीचे सो रहा था। एक चूहे को वहाँ पे मस्ती सूझ गई। उसने उसके बालों में घुसकर छलांगें मारी, जिसे देखकर शेर शेर को बहुत गुस्सा आया। उसने कहा कि अब मैं तुम्हें खा जाऊँगा, लेकिन चूहा घबरा गया। चूहे ने कहा, ए जंगल के बादशाह, तुम मुझे माफ़ कर दो, हो सकता है कि मैं तुम्हारे काम आ जाऊँ। शेर ने कहा, हा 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 हा, इतना छोटा चूहा इतने बड़े शेर के काम आएगा। फिर भी शेर को चूहे पर रहम आ गया। उसने कहा, छोड़ देता हूँ। फिर एक दिन कुछ दिनों बाद जंगल में शिकारी आए। उन्होंने शेरों के लिए जाल बिछाया। फिर उसमें शेर फंस गया। काफी शेर ने जाल तोड़ने के लिए बहुत जोर लगाया, चीखा दहाड़ा, उसने बहुत जोर लगा लगाया, लेकिन जाल ना टूट पाया क्योंकि शिकारियों ने बहुत मजबूत जाल लगाया था। इसी दहाड़ में चूहा बिल से बाहर आ गया। उसने कहा, ओए, ये तो वही है जिसने मेरी जान बख्शी थी। उस वो उसने आगे जाके देखा तो उधर राइट लेफ्ट कोई नहीं था, तो उसने आगे भागकर अपने तेज तरीर दांतों से उस जाल की रस्सियां काट दी, जिससे शेर बाहर शेर बाहर निकल आया और दोनों जंगल में भाग गए और फिर जंगल में खेलने लगे। लेकिन इसका नतीजा तो सुन लें। इसका नतीजा ये है कि कर भला तो हो भला, मतलब आप किसी भी इंसान को छोटा मत समझिए, छोटा बड़ा कुछ नहीं होता। इसी के साथ अपने दोस्त ताहा कुरैशी को इजाज़त दीजिए। अगले हफ्ते दादी अम्मा की नई कहानी के साथ हाजिर होऊंगा और मेरी और आपकी मुलाकात होगी।